Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.1 से क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। इन द फिगर, यहाँ साथ में फिगर दे रखी है आपको, L is the line of symmetry. ये लाइन दे रखी है डॉटेड लाइन, यहाँ पे एल लिखा हुआ है, ये लाइन का नाम है एल। ये लाइन एल जो है ये symmetry लाइन है। Draw the image of the triangle and complete the diagram so that it becomes symmetric. Image of triangle, यहाँ पे ट्रायंगल दिख रहा है आपको, इस ट्रायंगल की इमेज बनाइए और इस फिगर को, इस डायग्राम को कंप्लीट कीजिए ताकि ये सिमेट्रिक बन जाए। ये क्वेश्चन है। अब यहां देखने वाली बात ये है कि लाइन ऑफ symmetry तो है ये वाली, इससे इधर इधर राइट साइड के अंदर ये एक ट्रायंगल बना हुआ है और इस symmetry लाइन के लेफ्ट में ये इतना पार्ट बना हुआ है ऐसे। ये तो क्वेश्चन में है। जब हम इस डायग्राम को कंप्लीट करेंगे तो symmetry लाइन के राइट में तो ये वाला पार्ट तैयार होगा। मैं पहले रफ दिखा देता हूं कि ये एक्चुअली बनेगा कैसे। ये लाइन ऑफ symmetry है, तो ये जो इसके लेफ्ट में पार्ट बना हुआ है इस तरह का ये जो ट्रेपीजियम है, इसका रिफ्लेक्शन राइट में आएगा। ये लेफ्ट में है ना, तो इसका रिफ्लेक्शन ये ऐसे दिखाई देगा, ये पार्ट राइट में बनेगा। और जो राइट में ट्रायंगल है इसका रिफ्लेक्शन लेफ्ट में दिखाई देगा, यानी ऐसे और ऐसे दिखेगा। तो ये जो मैं रेड कलर से कर रहा हूं एक्चुअली ये आपका आंसर है, क्योंकि symmetry लाइन के दोनों तरफ कुछ बना हुआ है। तो इसको पूरा करने के लिए, ताकि ये डायग्राम सिमेट्रिक बन जाए, आपको ये दोनों पार्ट्स बनाने होंगे। जो लेफ्ट में है उसका रिफ्लेक्शन राइट में दिखेगा और जो राइट में पार्ट है उसका रिफ्लेक्शन आपको लेफ्ट में दिखेगा। इस तरह से फिगर तैयार होगी। चलिए अब क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। इसमें मेजरमेंट्स का बहुत ध्यान रखना है आपको। जितना मेजरमेंट है, मेजरमेंट अगर आपका परफेक्ट होगा तो ही आपकी फिगर सिमेट्रिक लगेगी। अब हमें मेजरमेंट के लिए क्या करना होगा, क्योंकि ये जो लाइन बनेगी ये वाली, ये लाइन ऑफ symmetry से इतने ही डिस्टेंस पे होनी चाहिए जितना कि क्वेश्चन में दे रखा है। ये लाइन जितनी दूर है ना इससे, ये वाली जो आंसर की लाइन होगी वो भी इतने ही डिस्टेंस पे होनी चाहिए। तो मैं ये डिस्टेंस ले लेता हूं स्केल के ऊपर कि ये कितना है। मैं यहां ले रहा हूं इसको, बिल्कुल जीरो पे रखेंगे और ये डिस्टेंस आपका एम एम में आएगा। ये आ रहा है समथिंग यहाँ पे, 1 से इधर आ रहा है, 2 यूनिट इधर, तो इतना ही मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। ऐसे 2 पॉइंट लगा लूँगा मैं, या इधर ले लेते हैं, वहाँ पे छोटे पॉइंट से साफ नहीं दिख रहा। ये मैं 3 पे रख रहा हूँ और ये 4 से एक पॉइंट पहले है, यानी कि 0.9 mm के बराबर है ये। तो इतना ही मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। ये मैंने यहाँ रखा तो फोर से यहाँ एक एम एम कम, ज़ीरो पॉइंट दो पॉइंट ले लेता हूँ, उससे लाइन पैरेलल आएगी आपकी। एक पॉइंट मैं यहाँ ले लेता हूँ, बिल्कुल स्ट्रेट। और अभी मैं एक रफ लाइन खींच रहा हूँ पहले, ये मैंने एक रफ लाइन खींची है, तो इसके पैरेलल, इस लाइन के पैरेलल ये वाली लाइन आई है। थोड़ी सी ये टेढ़ी हो गई है, यहाँ पॉइंट से नहीं गुजरी है। एक बार थोड़ा सा और बना देता हूँ इसको, तभी आपकी फिगर ये परफेक्ट लगेगी। यहाँ पॉइंट से गुजरनी थी ये, ये लाइन, इसको मिटा देते हैं पुरानी वाली को। ये जो डार्क लाइन आपको दिख रही है ये है। तो लाइन मैंने बना ली है। अभी ये लाइन के यहाँ पे ये वाला पार्ट ऐसे बनाना है आपको, ये एंगल में जाएगा ना, यहाँ से ये ऐसे जा रहा है तो यहाँ से ये इसको ऐसे टच करेगा। और वो पॉइंट कैसे पता चलेगा, वो सिंपली ऐसे पता चल जाएगा कि इसके ऊपर हम स्केल रखेंगे इस पॉइंट के ऊपर और बिल्कुल पैरेलल रखेंगे स्केल को, और ऐसे जब हम ऐसे ऐसे कटिंग करेंगे, इस तरह से जाएंगे तो ये पॉइंट ऐसे मिल जाएगा, ये यहाँ पे काटेगा, ये पॉइंट मिल गया। इसी तरह से नीचे भी कर लेंगे, बिल्कुल सीधा रखेंगे स्केल को और एक लाइन बनाएंगे तो ये इंटरसेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। ये दो पॉइंट मिल गए मेरे को। अब बाकी को मैं पहले मिटा देता हूँ जो मेरे काम की चीज़ें नहीं है, ये मैं मिटा देता हूँ। अब इस पॉइंट से यहाँ से इसको ज्वाइन करना है और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ज्वाइन करना है, तो ये आपका यहाँ पे तैयार हो जाएगा, बिल्कुल इसी का रिफ्लेक्शन बनेगा। ये जो लाइन छोटी सी जा रही है ना इधर, इसका रिफ्लेक्शन ये इस तरफ ऐसे दिखाई देगा। एक्यूरेसी का ध्यान रखना है आपको, उसमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। ये देखिए, तो ये पार्ट तो मैंने इसमें तैयार कर लिया है, जो छोटा वाला पार्ट था, इसे मिटा देते हैं जो फालतू की चीज़ है ऊपर। इसीलिए मैंने बोला था कि ये मैं रफ कर रहा हूँ, जितना आपका आंसर है वही दिखना चाहिए आपकी शीट पे। ये लाइन को थोड़ा और कर देते हैं, ये रब हो गई थी, ये लगा दिया मैंने। तो इसका रिफ्लेक्शन ये राइट में आ गया। अब हमें बनाना है ट्रायंगल। बुक वाले ने ट्रायंगल राइट में बना के दे रखा है, आपको इसका रिफ्लेक्शन यहाँ पे लेफ्ट में बनाना है। तो ध्यान रखिए कि जो ट्रायंगल की ये साइड्स हैं, इतने ही साइड की इसकी यहाँ पे दूसरा वाला पार्ट बनेगा, यानी जो इसका रिफ्लेक्शन होगा वो साइज में सेम होगा। अब साइज सेम लेने के लिए हम इनकी साइड्स को मेजर करके ही क्वेश्चन को करेंगे। तो पहले मैं ये वाली साइड ले रहा हूं कि ये कितनी लेंथ में है, उतनी ही लेंथ मेरे को यहां पे तैयार करनी है।
तो मैं मेजरमेंट ले लेता हूँ, थोड़ा सा शीट को घुमा लेते हैं। ये इतनी है इसकी लेंथ, ये इतनी लेंथ का है। तो इसी पॉइंट के ऊपर रखकर यहाँ पे मैं एक आर्क लगा दूंगा ऐसे, जैसे आप ट्रायंगल्स की कंस्ट्रक्शन करते हैं ना उसी तरह से। थोड़ा डार्क कर देता हूँ, दिखाई नहीं दे रहा है, बाद में मिटा देंगे। ये आर्क लगी, ये मैंने इसकी लेंथ ली है। अभी मुझे इस वाली साइड की लेंथ लेनी है, तो इसकी लेंथ को भी मैं कंपास के ऊपर मेजर कर लेता हूँ और ये लेंथ भी इतनी ही है। तो इसी पॉइंट के ऊपर रखकर इस आर्क को हम काट देंगे। ऐसा करने से यहाँ पे आपको एक पॉइंट मिलेगा, ये वाला, बस यही पॉइंट आपको चाहिए। बाकी को मिटा देते हैं, जो फालतू की आर्क दिख रही है इन्हें मिटा देते हैं। अब इस पॉइंट से ये जो symmetry लाइन है यहां तक हम लाइन खींच देंगे तो ट्रायंगल तैयार हो जाएगा। ये बन गया। अब आप देख पा रहे होगे कि जो बुक में दिया हुआ था बिल्कुल एग्जैक्ट उसी साइज का मैंने दोनों पार्ट बना दिए। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को करोगे। Symmetry के अंदर आपको मेजरमेंट्स का बहुत ध्यान रखना होता है, उसके हिसाब से आपकी कंस्ट्रक्शन परफेक्ट होनी चाहिए। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।